Hello friends, this is Pawan Chaudhary, welcome to Sarthi Education, MPPSC, Vyapam, Madhya-Pedesh के दूसरे exam, SSC, UPSC, इन सभी exam के लिए important मेरा current affair का course, May 2019 daily current affair, और सबसे पहले आप नभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है, तो इसको subscribe जरूर कीजेगा, इस lecture का जो time है, मैंने थोड़ा सास का time change कर दिया है, पहले lecture राग को 9 बज़े आता थ आता तारी के news है, तो वो 19 तारी को सुबह 5 बज़े lecture जो है, वो launch होगा, ठीक है, तो 19 तारी को बहुत बार यह होता था कि रात के time जो lecture आता था, तो 9 बज़े बहुत सारी news जो है, वो दिन की छूट जाती थी, इसलिए next day, जो है, early in the morning, आपको यह lecture मिल जाएगा, उसके प सारे फोटोग्राप्स वगरा जो भी current affair की इंसरे रेटेड़ है, या दूसरी कही सारी चीज़े जो है, मेरे द्वरा शेर की जाती है, तो इसका लिंक जो है, वो description के अंदर दिया है, साथी हमारी वेबसाइट यह और civilsarty.com, इसको और भी जाके आप इसको login कर सकते हैं, इ तो उसके अलावा, मैं अनकैडमी पर भी आप लोगों को MPPSC Category और UPSC Category के अदर पढ़ाता हूं, तो अगर आप MPPSC का कोई भी plus subscription लेते हैं, किसी और exam का plus subscription लेते हैं, तो आप मेरा code यह सिवल सार्थी का उप्योग कर सकते हैं, you will get 10% discount on that, 10% आपको instant discount मिलेगा, साथी उसक करने के बाद message करते हैं, कि मैंने आपके code use किया है, तो मैं आपको 10% extra discount अपनी तरफ से provide करूँगा, तो आपको 20% discount यहां पर मिल जाएगा, okay, so चलिए start करते हैं, 18th और 19th of May 2019 का यह current affair का lecture, पहली news की अगर मैं यहां पर बात करूँ, तो यहां पर रुदराक्स plantation के जो गंग नियु द्वारा शेयर किया, शाइन किया गया है, नाशनल मिशन फोर क्लीन गंगा, NMCG, इन्टाइक मतलब दे इंडियन नाशनल ट्रस्ट और आर्ट एंड कल्चर हरिटेज और HCL Foundation द्वारा इसको साइन किया गया है, जहां पर 10,000 रुदराक्ष ट्री जो है, वो गंगा इनके कैश्मेंट के अंदर यहां पर लगाए जाएंगे, तो काफी के इंपॉर्टेंट समझोता है, यहां पर हुआ है, वैसे रुदराक्ष जो ट्री है, यह इसका जो साइंटिफिक नेम है, वो है ऐलसेपरस ग्यानिटरस और बिसिकली इसको पूजा वगरा के रूप मे इसको उप्योग किया जाता है, यह जो टर्म है, रुदराक्ष, यह बिसिकली माना जाता है कि भगवान जो शिव हैं, उनका पेटिक नाम है अक्ष, मतलब जो उनके आसू जो होते हैं, उसको यह टीरड्रॉक के रूप में देखा जाता है, कि इसको भगवान शिव के तो इस तरह के जो रुदराक्ष हैं, ऐसी चीज़े वहाँ पर निकली थी, तो उससे उनके अक्ष से रुदराक्ष इसका नाम, रुदर मतलब भगवान शिव और अक्ष मतलब, या फिर अक्ष जो भी आप बोलें, मतलब उनके आसू, उस तरह से इसका नाम रुदराक्ष के द्वारा लगाए जाएंगे, अगली ख़बर की बात करें, तो इंटरनाशनल डे ओफ लाइट, जो है, उस 16th of May को सेलिब्रेट किया गया, यह जो डे है, बैसिकली, इट्स कॉल्ल इंटरनाशनल डे ओफ लाइट, जो युनेसको द्वारा इसको सेलिब्रेट किया जाता है, 2019 के अंदर जो है, इसका सेकंड सेलिब्रेशन है, मलब 2018 के अंदर इसका इन्वग्रेशन हुआ था, यह बैसिकली, 16 मई 1960 को, 16th of May 1960 को, एक इंजिनियर और फिसिस्ट थे, थे, तेरौन मैमन, उन्होंने यहां पे पहला सक्सेसफुल लेजर आपरेशन किया था, और उसी को सेलिब्रेट करने के लिए, यह अभी मनाना हमने आपर स्टार्ट किया है, इट रीली एम तू जो आपके लाइट बेस्ट टेक्नलोजी है, उनके अंदर अवेना साने के लिए चाहे वो एजुकेशन के अंदर हो, यह आर्ट एंड कल्चर के अंदर हो, सस्टेनेबल डव इटिमिनेटिंग एजुकेशन कान्फरेंस, अगली खबर की यहाँ पर बात करें, तो ताइवान पहला एशन कांट्री बन गया है, जो सेम सेक्स मारिज को यहाँ पे लीगलाइज, उसने यहाँ पे उसको मानिता दी दी है, तो ताइवान का जो परलिमेंट है, उसने उसे सम्मादित जो सेम सेक्स लोग है, उसने यहाँ पे और यहाँ पे सम्मादित कानून उसको पास कर दिया है, और इसा करने वाला एशिया का पहला देश बन गया है, तो वहाँ के प्राइमिस्टर भी लगा था, रिसीट को सपोर्ट कर रहे थे और अल्टिमेटली अब यह ल सम्मादित कोई भी कानून सरकार द्वारा नहीं बनाया गया, भारत के अंदर है किसको लेके जो कानून है यहाँ पे बनाया जाएगा, अभी ताइवान के अंदर जो लोग है, इसके अंदर जो भी कपल है, वो अपना मैरिज रेजिस्टेशन वहाँ पे जाके करवा सकते ह साथ ही यहाँ पर उनको परमिशन दी गई है कि सेम्सेक्स के कपल अगर शादी करते हैं तो उनके जो अगर उन में से किसी भी एक पार्टनर का जो बायलोजिकल चिल्रन है, उसको वहाँ पर वो अडॉप्ट कर सकते हैं, मतलब अगर दो लड़के शादी करते हैं, तो किसी बच्चे को अडॉप्ट कर लिया, तो यह पॉसिबल यहाँ पर नहीं है, पायलोजिकल चिल्रन को अडॉप्ट कर सकते हैं, तीक है, दुनिया बदल रही है, हमें नहीं बदलना, सिर्फ दुनिया को बदलने दो, अगली खमर की यहाँ पर बात करें, तो जाने माने बच्चे के चीजे हैं, उनका निर्मान किया है, लेकिन अभी उसके बाद यूएस के अंदर आके बस गये थे, यह जो है, यूएस के अंदर वशिंग्टें टी-सी के अंदर नाशनल आर्ट जो गैल्री ऑफ आर्ट है, सबसे ज्यादा फेमस है महाँ पर, उसको उन्होंने उसका बूरा बिल्डिंग बनाया है, साथ ही उन्होंने चीजल टावर ऑफ दे नाशनल सेंडर अट्मास्फिर्क रिसर्च जो आपका बॉल्डर कॉलरोड़ा में है, वो उन्होंने बनाया है, उसके अलावा उन्होंने एक मल्टी शेप रोकन रोल हॉल अफ फिर्म उन्हो इसको इन्होंने बेल्ड किया, तो इसे कई सारे मॉडन आर्किटेक्चर जो है इन्होंने बनाया है, ठीक है, उसके साथ में ही इवर डिजाइन दे म्यूजियम ऑफ इसलामिक आर्ड इंदोहा कतर के अंदर 2008 के अंदर उन्होंने बनाया था जो सबसे इनका फेमस जो आर्क इसके अंदर आपको रहना है, तो महाँ पर ग्रीन कार्ड होना चाहिए, वो सरकार यहाँ पर देती थी, तो पर्मनेट लिगल रेसिटेंसी जो है, अभी यह कई सारे पॉइंट्स के अंदर यहाँ पर होंगे, कि जो व्यक्ति वहाँ पर आ रहा है, उसका एज, उसका सेंस, बलब कि वहाँ के राजनीती और यह सिविक जो है, उसके बारे में कितना जानता है, जॉब अपॉर्शनीटी, नॉलेज, इन सब को यहाँ पर पॉइंट्स के बेसिस पर मेजर किया जाएगा, और उसके बाद जो है, उसके बाद वहाँ पर मेंबर्शिप दिया ठीक है, तो इससे यहाँ पर यही होगा, कि जो अमेरिका के अंदर आके रहने वाले लोग हैं, जो यहाँ पर काम करना चाहते हैं, उनकी जो वीजा की नंबर्स जो है, वो 15.57 परसेंट तक यहाँ पर इंक्रीस हो जाएंगे, इसको लाने का में पर यहाँ पर यह था, कि ज सब इंफोमेशन, जो अमेरिका से रेलेटेट होना चाहिए, क्योंकि अमेरिका जो है, इसको यहाँ पर रहने के पर्मिशन न दिया है, उसके रूज जा है, वो एस्ट्रिक बनाया जाए, हर सल अमेरिका के अंदर 1.1 मिलियन जो ग्रीन कार्ट है, वो अमेरिका पूरे वर् देता है, ठीक है, जिसके अंदर उनको काम, लाइफटाइम काम करने का पर्मिशन और उसके साथ में जो है, पांच साल तक रहने के बाद सिटिजनशिप का जो पर्मिशन है, वो यहाँ पर बिल जाता है, अगली ख़बर की बात करें, तो इंडियन नेवी ने सक्सिस्फु अबार्टर क्यापबिलिटी वाले, जिते भी हमारे जो आनेस हैं, जिते हमारे हमारे शिप्से और इसको लगाया जा सकता है, जहां पे बीडियम रेंज के अंदर यहां मार कर सकता है, यह काफी मार्टेंट है जिते भी कलकता लास के QUI के इसको फिचर के अदर फिट किया जो टेस्ट है वो इंडियन देवी द्वारा किया गया है Anot अगली खबर की यहां पर बात करें तो 18 में जो है वो बुद्ध पुर्णिमा की रूप में पूरी दुनिया के अंदर सलेबरेट किया गया ठीक है इसको UN दौरा इसको वेशाक दे के रूप में मनाया जाता है यह एक्चुली इट सब वेशाक जो हिंदी महिने का वेशाक होत काफी टाइम से लिखा नहीं है उसको तो जो वेशाक है बुद्ध पुर्णिमा के दिन बुद्ध पुर्णिमा जो है जो है सलेबरेट की जाती है तो बुद्ध पुर्णिमा के जाती है तो बुद्ध पुर्णिमा के जाती है जहां पर जिसन भगवान गौतम पुर्णिम इनका चल्म हुआ है उनका इनलाइट्मेंट इसी दिन बिला है और उसी के साथ जो है इनकी म्रत्यू भी जह है इसी दिन हुई है बेशाग पुर्णिमा के दिन अठ्रा मही को जो उनका बर्डे मना गया है इस टू फाइव सिक्स्ट्री पचीस सो त्रेसट वाबर डे गौतम बुग्द का यहां पर सेलेब्रेट किया गया है साथ ही उनका निर्वांट दिवस भी सेम डे को ही अब बोल सकते हैं कि मना जाते हैं लेकिन हमारे एक प्रिंशिपल है कि हम लोग जो है वो जल्वा दिन मन वाइस प्रेसिडेंट है मिस्टर विंकर या नाइडू उसके अंदर वहां पर जाके उन्होंने उसके अंदर पार्टिसिपेट किया है तो अगले नीउस की बात करें तो नुकलियर टैस्ट बैन जो बाडी है इट ओफर्स इंडिया एज ऑब्सर्वर स्टेटर तो नुकल अब भारत को यहां पर यह एक्सेस प्रोवाइड किया है इट्स कॉल्स सीटी बीटी ओ कॉम्प्रिहंसिव नुकलियर टैस्ट बैन ट्रीटी और अगली ख़बर की यहां पर बात करें तो यह इसकी आप कुछ न्यूस जहां पर पढ़ सकते हैं कि यह ग्लोबल ट्रीटी है अगली ख़बर की यहां पर बात करें तो अरुनाचर जो है वो 35% इंडिया का ग्राफाइड डिपॉजिटेस के अंदर यहां पर मिला है यह GSI का जो एक रिपोर्ट है वो रिवार्ट के रिपोर्ट के अंदर यहां पर दावा किया गया है तो GSI जो है यह हर सार इस तरह से अगली ख़बर की यहां पर बात करें तो इस लेक्चर के अंदर इतना ही I hope you like the lecture और अगर पसंद आया हो तो प्लीज इसको अपोड कीजे अपने फ्रेंड्स के साथ में शायर कीजे थैंक्यू